नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड काफी टू ऑल। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त सुनील सोढी और स्वागत करता हूं आपके अपने शो पे जिसका नाम है SAFARNAMA WITH SUNIL SODHI। Rathore rider Vijay Hunt rider. तो फ्रेंड्स, हम आपको जिनसे मिलाने जा रहे हैं ये है हमारे विजय सर।
डाइटिंग करा दें।
तो फ्रेंड्स, ये हमारे वही राइडर हैं जिनके साथ मैं गया था डुडू वैली। तो विजय सर, कहाँ चलेंगे अभी? तो हाईवे से अभी हम एक नई जगह पे जा रहे हैं। यार कहाँ ले आए ये? कहाँ पर ले आए आप? <laughs> और सर हम तो ब्रेकफास्ट करने आए थे, आप तो ऑफ रोडिंग पे आ गए।
ये बरसात में आपको काफ़ी मिलेगी।
कुंवारा गांव सारे कुंवारे होते हैं यहाँ पर।
कुंवारा गाँव।
तो फ़िलहाल हम अभी जिस जगह पे आए हैं, आप यहाँ का 360 व्यू देखिए। फ़िलहाल तो हम सुबह ब्रेकफास्ट करने आए थे और लेने आया था मैं इनका इंटरव्यू, तो इन्होंने मेरी हालत ख़राब कर दी। देख लो कैसी कैसी झाड़ियों में से निकलना पड़ रहा है।
फ़र्क पड़ता नहीं, इनको तो फ़र्क पड़ता नहीं।
किनको नहीं फ़र्क पड़ता।
हाँ, जिनका इंटरव्यू लेने आए हो पड़ता नहीं कि जंगल में छोड़ दो, झाड़ियों में छोड़ दो, कहीं भी छोड़ दो, मगर इन्होंने सुबह सुबह हमारी वाट लगा दी है।
हाँ, आपको क्या फ़र्क पड़ना है? सही बात है, बाहर तो लगा दी मेरी। अभी हमारे विजय सर जो हैं इंटरव्यू के लिए तैयार हो रहे हैं और वो भी पेड़ के ऊपर बैठ के।
नहीं सर, बैठने के लिए जगह चाहिए, तैयारी शैयारी कोई नहीं है कि मैं अपनी एक बैठने की स्पेस बना रहा हूँ कि बैठ के आराम से पेड़ के नीचे। तो हाँ, ये मेरा सिंहासन है। तो कैसा लगा दोस्तों मेरा ये सिंहासन? आए आप भी यहाँ पे, बड़ी अच्छी जगह है।
तो फ्रेंड्स, अभी हम आपसे जिन राइडर की बात करते हैं वो है हमारे विजय सर। तो इन्होंने काफ़ी अच्छा इवेंट किया है और ये इन्होंने एक रिकॉर्ड भी बनाया है और उन्होंने एक टारगेट भी रखा, रखा था जो कि उन्होंने पूरा कर दिया। उन्नीस दिन, उन्नीस दिन, उन्नीस घंटे, उन्नीस दिन और उन्नीस घंटे में तो कंप्लीट कर दिया। आइए इनसे थोड़ा पूछते हैं कि कैसी इनकी राइड रही, कि सोलो करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, बाकी सारा इनसे पूछते हैं। तो सर आप बताइए, जो आपकी राइड रही तो उसके बारे में मुझे सारा बताइए आप।
सोढी जी, पहले सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि जो मुझे SAFARNAMA WITH SUNIL SODHI ने इनवाइट किया, तो बहुत अच्छा लगा मुझे कि आपने कहा कि सर मिलना है, तो आज का दिन मेरा सोढी साहब के साथ है। तो दोस्तों, इनका चैनल सुनील सोढी विद SAFARNAMA को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। काफ़ी कुछ बता रहे हैं, बहुत एक्सप्लोर कर रहे हैं जे एंड के को। तो जितना इनसे हो रहा है उतना ये कर रहे हैं। तो मैं गवर्नमेंट से भी अपील करूँगा कि ऐसे जो ब्लॉगर्स हैं या ट्रैवलर्स हैं, गवर्नमेंट उनको प्रमोट करे और ये स्टेट को प्रमोट करे।
तो सर हम आपसे पूछता हूँ कि जैसे आपने राइड शुरू की, कहाँ से शुरू की और कितने पासिस थे जो आपने कंप्लीट किए हैं?
सोढी जी, ये मेरी एक पिछले चार साल से मैं एक कोई इवेंट करने सोच रहा था। जब मैं 50 क्रॉस हुआ था तो सोचा था कि शायद मैं एक ऐसा इवेंट करूं जो मेरा एक लाइफ टाइम अचीवमेंट हो। तो 51, 52 में तो मैं भी मैं प्रोजेक्ट में ही रहा। उसके बाद कोविड के कारण दो साल वो टूट गए। तो करते करते इस दफ़ा मैं मैंने प्रोजेक्ट बना के रखा हुआ था, थोड़ी सी चेंजिंग की उसमें, और मेरा मैं इस वक्त 54 में हूँ। और मैंने पहले जो मेरा फिफ्टियथ में था तब मेरे पास थे 51, और जब मैं 54 में पहुँच गया हूँ तो अब मैंने एक टारगेट अचीव किया था 55 पासेस इन 21 डेज़। और ये मैं आप लोगों की दुआ, आप लोगों का सहयोग और अपने जो राइडर्स हैं उनके सहयोग से मैं 19 दिन 19 घंटे 5500 किलोमीटर और छप्पन पास सक्सेसफुली पास करके जम्मू लौट आया हूँ। और एक मेरा ये लाइफ टाइम मेरी मेमोरी होगी, लाइफ टाइम अचीवमेंट होगी। और ये पासेस मैंने एक below hundred CC Hero Splendor B S six ninety seven point two C C पे किया है, जो आज तक शायद कंफर्म नहीं है, शायद ये रिकॉर्ड 55 पासेस 55 पासेस का किसी ने किया हो।
तो सर आपसे एक बात और पूछनी थी, आपने ये राइड कब शुरू की, ठीक है, और उसके बाद आपने सोलो राइड की, आपने कैसे मैनेज किया सर?
सोढी जी, मेरी ये राइड 25 जून को जम्मू प्रेस क्लब से स्टार्ट हुई थी और 14 जुलाई को सात बजे मैंने इसको बन टोल प्लाज़ा वहाँ पे ख़त्म किया कि वहाँ मेरे सभी जो अपने कुलीग्स थे सभी मुझे रिसीव करने वहाँ आए थे और मैंने उस राइड को वहाँ पे ख़त्म किया। बाकी सोलो राइड, ग्रुप राइड में बहुत फ़र्क होता है। सोलो राइड में आपने अपने दिल दिमाग से चलना पड़, चलना होता है और ग्रुप राइड में ये होता है कि आपको पूरे ग्रुप को मैनेज करके चलना पड़ता है। वहाँ आप अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकते। अब मेरी सोलो राइड में काफ़ी परेशानी आई, टाइम वेस्ट हुआ, एक आधा दिन रेस्ट भी की। उसको कवर करने के लिए मुझे, मैंने एक लॉन्गेस्ट राइड इसी राइड में की थी, थर्टी नाइन आवर्स की day night day continue ride थी। वो मेरी राइड थी श्रीनगर टू साधना पास कुपवाड़ा से, फिर वापस बांडीपुर, बांडीपुर से गुरेज, गुरेज से वापस बांडीपुर, बांडीपुर से सोनामर्ग, सोनामर्ग से दरास, दरास से उमला, उमला से शंखू, शंखू से रात को 11 बजे के करीब मैं पदम पहुंचा। और वो मेरी सबसे इस यात्रा की सबसे लंबी राइड रही कि जो मैंने 39 आवर्स कंटिन्यूड राइड की। सोढ़ी जी, मेरे एक पेपर तैयार हो लेने दो। तो मैं ये चैलेंज इसलिए नहीं कि मैं बड़ा हूँ या मैं करके आया हूँ, मैं ये जो राइड करके आया हूँ क्योंकि मैं चार अगस्त को 55 एंटर कर रहा हूँ, उस दिन मैं ये अपने सोशल मीडिया पे ये राइडर्स को गिफ्ट करूँगा कि ये मैंने नहीं, आप सभी ने राइड की है। और अब अगर मैंने 56 किए हैं तो आप 57 कीजिए, क्योंकि राइड घर में बैठ के राइड करना और बाहर राइड करना ज़मीन आसमान का अंतर है। इस राइड में मैं दुकान के बाहर सोया हूँ, सड़क के बाहर सोया हूँ, पेट्रोल पंप के बाहर सोया हूँ, आसमान के नीचे बेंच पे सोया हूँ। ये सोलो राइड करना इतना आसान काम नहीं है। और विदाउट एनी हेल्प, कुछ जो मेरे राइडर्स थे जिन्हें फाइनेंशियली मुझे हेल्प की थी, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। उनके बगैर मैं ये राइड नहीं कर सकता था। इसीलिए मैं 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 खुद कह रहा हूँ, मैं राइड करके आया हूँ। अगर मुझे कोई भी करना चाहे, कोई भी मेरे से कांटेक्ट करे, मैप मैं देता हूँ, टर्म्स कंडीशन मेरी होंगी।
तो भैया सर एक ना मैसेज दे दो, खासकर ना मैं बहुत ना यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे ना और जैसे कि इंस्टाग्राम में देख रहा हूँ बहुत स्टंटबाज है, ठीक है, उनकी वजह से हमारी छवि भी ख़राब हो रही है। तो आप उनके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे, चाहे हमारे एसएसपी सर, एसपी सर या ट्रैफिक विभाग वालों को?
सर ऐसे है, हम राइडर्स को, पब्लिक को अकेले तो किसी के बस का ये काम है नहीं, क्योंकि एक घर है उसमें भी हज़ारों परेशानी होती हैं, घर वाले नहीं मानते, मगर आपने पब्लिक को संभालना बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए मैं पब्लिक से और राइडर से ये सहयोग करने की कोशिश करता हूँ कि वो हमारा सहयोग करें। अगर ऐसे जो लोग हैं जिनको समझाने के बावजूद भी जो ना समझ रहे हों, तो उनके लिए कुछ कदम उठाएं, क्योंकि हमारे जो अभी अपने राइडर्स हैं, मैक्सिमम अगर कोई बीच में ऐसी गलती करता भी है, हम उसको समझा देते हैं और नेक्स्ट टाइम वो ऐसी चीज़ नहीं करता। मगर ये जो टीनेजर्स हैं, इनको समझाना तो आप खुद समझदार हैं, अगर ये घर वालों की बात नहीं मानते तो हमारी क्या बात मानेंगे। इसीलिए शायद देखो कि मेरी within week, 1 week, 2 week के अंदर मेरी शायद मेरी मीटिंग दो चार एनजीओ और सिक्योरिटी एजेंसीज लाइक आपके मे बी आईजी या एसपी, एसएसपी, ट्रैफिक पुलिस, शायद उनसे मेरा राब्ता हो और शायद आरटीओ साहब से भी हो, तो उनसे मैं दो चार बातें उनके सामने रखूँगा कि इस चीज़ को रोकने के लिए, क्योंकि अगर आप कहो कि हर चौक पे, हर एरिया में पुलिस या ट्रैफिक पुलिस, वो असंभव है, वो बहुत मुश्किल है। मगर मैं मीडिया का भी थैंक्स करता हूँ, वो तो पोस्ट डालते रहते हैं कि ये मत कीजिए, लोगों को समझाइए, मगर मैं कोई एक दो पॉइंट्स ज़रूर बताऊंगा कि सर इस तरीके से कीजिए। और जो मैक्सिमम राइडर्स जिनका सर्कुलेशन ज़्यादा है घूमने का, उनको कुछ कॉन्टैक्ट नंबर दे दीजिए, तो वो जल्दी से जल्दी जिस एरिया में भी हो, जिस एरिया में ऐसी कोई चीज़ हरकत हो रही हो, वो उसके नज़दीकी पुलिस स्टेशन, ट्रैफिक पुलिस, कोई भी नाका उसको इन्फॉर्म कर दें विद वीडियो के साथ। ये नहीं कि किसी की रंजिश के कारण किसी का वीडियो डाल दें, नहीं, ये नहीं, विद प्रूफ कि अगर ऐसा कोई कुछ कर रहा है, कोई रैश ड्राइविंग कर रहा है, कोई स्टंटबाजी कर रहा है, कोई ड्रिफ्टिंग कर रहा है, तो उसका वीडियो आप पोस्ट करके नेक्स्ट पोस्ट, क्योंकि अकेले करना, पकड़ना बहुत मुश्किल है। इसमें मैं पब्लिक से भी हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ कि अगर ऐसा कोई राइडर मिले, उसको रोक के आराम से उसको समझाइए कि डांटिए मत, उसको बोलो कि भाई ऐसा नहीं करते, शायद उस लैंग्वेज में वो समझ जाएं, क्योंकि हम सभी उन पे गुस्सा हो रहे हैं और वो ज़्यादा दिखाना चाहते हैं कि हम राइड। हाँ, मैं उन राइडर से ये एक रिक्वेस्ट और करता हूँ कि अगर आपको ये शौक़ है, इस शौक़ के लिए मैं आपको लोकेशंस देता हूँ, वहाँ पे आप ये कीजिए कि ना कि आप ये हाईवे, स्टेट हाईवे, गली कूचे, मोहल्ले, यहाँ पे कीजिए। आपके कारण अगर किसी को परेशानी हो रही तो वो अच्छी बात नहीं है। तो कल को आप बोलोगे कि सर देखो हमारे साथ कोई मिसबिहेव हुआ है, आप अपनी गलती भी तो देखिए, क्योंकि वो मानता हूँ ये एज ऐसी होती है, मगर तब क्या हो जब पछताए जब चिड़िया चुग गई खेत, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। मैं फिर एक दफ़ा हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर फिर भी ना माने तो भाइयों कोई बात नहीं, मैं भी काफ़ी राइड करता ही रहता हूँ और अगर मुझे कहीं मिले तो मैं तो ज़रूर कंप्लेन करूँगा। बाद की बाद में मैं देख लूँगा, वो मैंने खुद निपटना है, मैं खुद, क्योंकि मुझे उस राइडर की सेफ्टी चाहिए, इसलिए मुझे उससे कोई ऐसी वो कोई नहीं है। मुझे उसकी सिर्फ़ सेफ्टी चाहिए कि यार वो तंदुरुस्त रहे, अपने घर में फला फूला रहे। बाकी हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है। अगर वो कहते हैं कि पुलिस ऐसा करती है, ऐसा करती है, पुलिस ऐसा कुछ नहीं कर रही, मगर आप जब चैलेंज कर रहे हो कि पुलिस को कि पुलिस हमको रोकती नहीं है तो फिर क्या पुलिस छोड़ेगी आपको? तो दोस्तों, मैं बाकी मीडिया का भी thanks करता हूँ कि वो इस, इन चीज़ों को काफ़ी प्रमोट कर रहे हैं और लोगों का सहयोग भी चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर ऐसे राइडर्स कोई भी हैं, अगर मुझे कुछ समझते हो तो ये चीज़ें मत कीजिए, मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। तो बाद में पछताने से कुछ नहीं होगा, घर वाले परेशान सभी पर। और इससे बेसिक सबसे बड़ी बात है, राइडर्स की एक इमेज ख़राब हो रही है। और आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, ये मत कीजिए, राइडर्स की इमेज मत ख़राब कीजिए। तो अगर बात वही है जैसे आप अभी बोल रहे हो कि हम खुद कर लेंगे, अगर मेरे पे भी खुद आई ना तो भाइयों फिर मैं भी खुद कर लूँगा, आप फिर मुझे भी जानते नहीं होंगे। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ आपको दोबारा बहुत जल्दी, मगर फिर भी ये ये अपने दिलो दिमाग से निकाल दो कि मैं बड़ा हूँ। नहीं, भगवान ऊपर भगवान सबसे बड़ा है, इसलिए मैं दोबारा इन चीज़ों पर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। मान लोगे बात तो भैया आपका भला होगा, हमारा भला होगा। ना मांगोगे हमारा कुछ नहीं जाएगा, नुकसान तो उसी का होगा जो करेगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपको किसी नए एपिसोड में।
ठीक है सर, आपने हमारे लिए इतना आज टाइम निकाला, क्योंकि आज हमने संडे को इनको फ़ोन किया था कि आप आपसे मिलना चाहते हैं, क्योंकि पिछले संडे को आए थे, पर मैंने सोचा इनको अभी रेस्ट करने दो, तो आज इनसे मिलते हैं और आज बाहर का ब्रेकफास्ट भी हम इकट्ठा करेंगे। तो हमारे साथ आए थे एस एच आर सी के ग्रुप आए थे, उनके साथ
मैं उनका भी एक दफ़ा दोबारा उनका सुनी SAFARNAMA WITH SUNIL SODHI दोनों का धन्यवाद करता हूँ कि इन्होंने आज इनवाइट किया था कि सर आइए दस मिनट बैठते हैं, गपशप लगाते हैं कुछ बीच में, क्योंकि इतनी लंबी राइड है, ये दस मिनट के इंटरव्यू में इसमें बहुत कुछ है। आप मेरे channel hashtag Jammu traveller Vijay Rathore rider पे आपको कोई पाँच सात दिन के बाद सभी वीडियोस मिलना शुरू हो जाएंगी कि किस ट्रैक को कैसे किया, कहाँ रहा, कहाँ खाया, कहाँ पिया, क्या क्या चीज़ें मुश्किलात आई, वो आपको सब वीडियोस में मिल जाएंगी। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ आपको बहुत जल्दी विद सुनील सोढी के साथ।
SAFARNAMA WITH SUNIL SODHI, और मिलते हैं आपसे एक नई डेस्टिनेशन पे।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल सोढी ब्लॉग को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हमारे चैनल, सर आपका चैनल?
Hashtag Jammu traveller Vijay Rathore rider.
तो इनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।
लाइक, सब्सक्राइब, share जो भी करना, जो आपको पसंद आता है वो कीजिए, ना पसंद आता हो तो ना सब्सक्राइब कीजिए। अगर कुछ लाइफ में देखना चाहते हो तो मेरे आइडिया से करना चाहिए। थैंक यू दोस्तों।
थैंक यू. जय हिंद, जय भारत, जय डुग्गर।
जय